हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि क्या हमें अपने बच्चे के लिए BABY WIPES का यूज़ करना चाहिए या नहीं, और अगर नहीं करना चाहिए BABY WIPES का यूज़ तो हमें क्या यूज़ करना चाहिए उसकी क्लीनिंग करने के लिए। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप मेरे सामने देख रहे हैं, ये मी की BABY WIPES का पैकेट रखा हुआ है और ये मेरे हस्बैंड ने मुझे ला करके दिया था जब मेरा बेबी पैदा हुआ था। और ये 199 का पैक है जिसमें 72 पीसेज हैं, 72 वाइप्स हैं इट मीन्स। और ये जो मी मी है ये बेसिकली मलेशिया बेस्ड कंपनी है। बाकी तो प्रोडक्ट्स इसके अच्छे हैं, बट ये जो वाइप्स हैं इसमें जैसे कि लिखा हुआ है कि parabens free, antibacterial ingredients use किए गए हैं, एलोवेरा एंड कैमोमाइल एक्सट्रैक्ट है। तो ये जो एक्सट्रैक्ट है फ्रेंड्स, क्या आपको लगता है कि इन्होंने एकदम नेचुरली नेचुरल एलोवेरा इसमें डाल दिया होगा और वो सड़ेगा नहीं, वो ऐसे चलता रहेगा? ऐसा तो हो नहीं सकता ना। तो इन्होंने कोई प्रिजर्वेटिव तो यूज़ किया ही होगा। वो प्रिजर्वेटिव हमारे बेबी की स्किन के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। बहुत सारे बच्चों को डायपर रैशेस सिर्फ इस वजह से हो जाते हैं क्योंकि उनकी स्किन पर लगातार ये वाइप्स यूज़ होती हैं। मैं सिर्फ मी की वाइप्स की बात नहीं कर रही है कर रही हूँ, चाहे हिमालय कंपनी की वाइप्स हों या बैम्बू की वाइप्स हों या कोई भी इस तरह की वाइप्स हों, अच्छी अच्छी कंपनीज वाइप्स बनाती, पैम्पर्स की वाइप्स आती हैं, तो ये सब नहीं अच्छे होते। इसकी जगह पर आप क्या यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अपने बच्चे के लिए एक ऐसा डब्बा बना रखा है, ये स्टील का डब्बा है, ये ऊपर ग्लास लगा हुआ है, मैं इसे आपको खोल करके दिखा देती हूँ। ये जो ये बॉल्स हैं, ये कॉटन की बॉल्स, ये मैंने अपने हाथों से बना बना करके इसमें रखी हुई हैं। जब वो पैदा भी नहीं हुआ था, हॉस्पिटल जाने से पहले मैंने ये बॉल्स बना बनानी शुरू कर दी थी। और मैं इन बॉल्स को बना लेती हूँ, जब ख़त्म होने लगती हैं मैं फिर बना लेती हूँ और थोड़ा सा पानी अच्छे से बॉईल कर लेती हूँ। जब उस वो ठंडा हो जाता है, इन बॉल्स पे स्प्रिंकल कर देती हूँ उसे और इसे बंद कर देती हूँ। जब मेरा बेबी पॉटी करता है तो मैं ये डब्बा खोलती हूँ, इसमें से वाइप इसमें से बॉल निकाल के उसको क्लीन करती हूँ और वापस इसको बंद कर देती हूँ। या कभी वो अपना मुँह, अपने मुंह के आसपास मैसी कर लेता है, जैसे लार गिरा रहा है बहुत, तो भी मैं इन कॉटन बॉल्स का यूज़ करती हूँ। जैसे कि अब आप कहेंगे कि बहुत हैंडी है, ले जाने में बहुत आराम रहती है, तो ऐसा नहीं है। जैसे हैंडी तो है ही, जैसे खोलने के लिए भी ऐसे बना हुआ, आप ऐसे निकालो आ जाएगा एकदम, लेकिन ले जाने के लिए भी बहुत तरीके हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसा ही बॉक्स ले जाओ, बहुत तरह के बॉक्स होते हैं। इवन मेरे पास एक बॉक्स था जो कि कार्डबोर्ड का बना हुआ गोल था, ऐसे एकदम राउंड शेप का था, जैसे बॉटल होती है, बहुत ही छोटी सी उसकी लेंथ थी, उसमें मैं भर लेती थी वाइप्स, तब मैं ले जाती थी बाहर। आपको अपने बच्चे के लिए थोड़े जतन तो करने ही पड़ेंगे, क्योंकि आप नहीं चाहेंगे कि उसे आपकी ज़रा सी लापरवाही की वजह से डायपर रैशेज हो जाएं। सो फ्रेंड्स प्लीज़, मैं आपको बार बार कहूँगी कि प्लीज़ अपने बच्चे की स्किन पर बिल्कुल भी ये BABY WIPES का इस्तेमाल मत कीजिए। आप जितना भी नेचुरल वे में उसको आप उसको उसको रेज करेंगे उतना अच्छा रहेगा उसके लिए। सो फ्रेंड्स, यहीं पर हमारा वीडियो ख़त्म होता है। आप मुझे कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और आपके कमेंट्स का मुझे वेट रहेगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.